हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सुपर टेस्टी, सबका फेवरेट, एकदम मुँह में खुल जाने वाला आलू के हलवे की रेसिपी। आलू का हलवा बनाना बहुत आसान है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। आलू के हलवे को हम सबसे ज़्यादा उपवास में बनाकर खाते हैं, लेकिन जब भी आपका मीठा खाने का मन हो आप इसे फटाफट बना सकते हैं। और एक बार आप मेरे तरीके से आलू का हलवा बनाकर देखिए, जो भी खाएगा आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रह पाएगा। तो देर किस बात की, चलिए बनाना शुरू करते हैं। आलू का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस ऑन करके गैस पर एक कढ़ाई या पैन रखेंगे और अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच देसी घी डाल देंगे और घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। तो घी हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है तो अब हम इसमें थोड़े से बादाम, थोड़े से काजू डाल देंगे। और अब बादाम और काजू को हम लो फ्लेम पर थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, बस एक मिनट के लिए। तो इस तरह से इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये हर तरफ से अच्छे से फ्राई हो। और जैसे ही बादाम और काजू पर हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा, हम इसमें थोड़े से किशमिश डाल देंगे और किशमिश को भी हम लो फ्लेम पर थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। किशमिश को फ्राई करने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये बहुत ही जल्दी फूल जाती है। और इस तरह से ड्राई फ्रूट को फ्राई करके हलवे में डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो ड्राई फ्रूट हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं तो इनको हम एक बोल में निकाल लेंगे। और सेम कढ़ाई में जो घी बच गया है इसी में हम चार से पाँच चम्मच के करीब घी और डाल देंगे और घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। तो घी हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है तो अब हम इसमें आलू डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर सात मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं और आलू का छिलका निकाल कर आलू को मैंने मैश कर लिया है। आलू को आप यहाँ पर कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। बस इतना ध्यान रखें कि आलू को अच्छे से कद्दूकस करना है कि आलू के कोई बड़े टुकड़े नहीं होने चाहिए, तो इस बात का ध्यान रखें। अब हम आलू को लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर आठ से दस मिनट अच्छे से भून लेंगे। आलू को हमें तब तक भूनना है जब तक कि आलू का हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए। आप यहाँ पर आलू को जितने अच्छे से घी के साथ भूनेंगे हलवा उतना ही टेस्टी बनेगा, तो इस बात का ध्यान रखें और हलवे को लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लें। और अगर आपके पास में नॉन स्टिक कढ़ाई है तो आप उसी में ये हलवा बनाइए, क्योंकि आलू कढ़ाई में चिपकेंगे नहीं और घी भी कम यूज़ होगा। आलू को भूनना बहुत आसान हो जाएगा। सिंपल। आलू को भूनते हुए मुझे 10 मिनट हो गए और आप देख सकते हैं कि आलू का हल्का सा कलर चेंज हो गया है और घी भी अलग हो गया है। तो अब हम इसमें एक कप फुल क्रीम दूध डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे। और अगर आप बिना दूध वाला हलवा बना रहे हैं तो आप यहाँ पर चीनी, इलायची पाउडर, ड्राई फ्रूट डालकर मिला दीजिएगा। सिंपल।
लेकिन एक बार आप मेरे तरीके से आलू का हलवा बनाकर देखिए, इतना टेस्टी हलवा बनेगा कि खाकर आपका दिल खुश हो जाएगा। तो आलू ने सारा दूध सोख लिया है तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ केसर वाला दूध। थोड़े से केसर के धागों को मैंने चार बड़े चम्मच गर्म दूध में भिगो कर रख दिया था और दूध में केसर का अच्छा सा कलर आ गया है और इसे भी हम अच्छे से मिला देंगे। और केसर डालने से हलवे में बहुत अच्छा कलर आता है और बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और इसका टेस्ट बढ़ जाता है। अगर आपके पास में केसर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसे केसर के बिना भी आराम से बना सकते हैं। केसर वाला दूध अच्छे से मिक्स हो गया है तो अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर एक कप से थोड़ी सी कम चीनी डाल रही हूँ। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ फ्लेवर के लिए थोड़ा सा इलायची पाउडर और साथ ही हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट और अच्छे से मिला देंगे। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। तो सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। तो चीनी डालने के बाद में हम हलवे को चार से पाँच मिनट और पकाएँगे। चीनी जैसे ही अच्छे से हलवे में मिल जाएगी, हलवा पतला हो जाएगा, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर तब तक पकाएँगे जब तक कि हलवा थिक ना हो जाए और हलवे से घी अलग ना हो जाए। तो बस इस तरह से इसे लगातार चलाते रहेंगे। हलवे को पकाते हुए मुझे चार से पाँच मिनट हो गए और आप देख सकते हैं कि हलवे से घी अलग हो गया है और हलवा कढ़ाई छोड़ने लग गया है और थिक हो गया है, आप देख सकते हैं। तो इसका मतलब है कि हलवा हमारा बनकर तैयार है और आप देख सकते हैं कि हलवे का कलर कितना अच्छा आया है। हलवा एकदम मुंह में घुल जाने वाला, रसीला और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। तो गैस बंद कर देंगे और इसे हम सर्विंग बोल में निकाल लेंगे। और ये लीजिए हमारा सुपर टेस्टी एकदम मुंह में घुल जाने वाला आलू का हलवा बनकर तैयार है। और आपने देखा कि इसे बनाना कितना आसान है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। आप एक बार आलू का हलवा इस तरीके से बनाकर देखिए, ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। आप इसे उपवास में बना सकते हैं और जब भी आपका मीठा खाने का मन हो आप अपने लिए तो इसे कभी भी बना सकते हैं। अगर आज की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद में पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।